Students, तो Students, आज के वीडियो में हम Ties of Test परिक्षण के प्रकार के विशय में अध्यन करेंगे, जिसके अंतरगत ऐसे टाइप टेस्ट अर्थात निवनदात्मक परिक्षण के विशय में विस्तार पूर्वक अध्यन करेंगे और इसके अंतरगत हम निवनदात्मक परिक्षण की परिभाशा, परिक्षण के गोण, परिक्षण के दोश, उसकी विशेशताएं और उन दोशों को दूर करने हैं तू, जो सुझाव है, उनके वारे में हम क्या करेंगे? आध्यन करेंगे तो, स्टुडेंट्स, हम निवनदात्मक परिक्षण से पहले ये इसके विशेश में चर्चा करेंगे कि वास्तब में परिक्षण और परिक्षण क्या है? क्यूंकि परिक्षण मोल्यांकन की सबसे अधिक प्रचलित प्रविदी है, आप सभी को ये ग्यात होगा और हम मनुष्य है, तो हमारे जीवन में प्रते एक परिस्थिती में, प्रते एक मोल में हमारी परिक्षण होती रहती है, पर अगर हम सिख्षा की वाद करें तो सिख्षा के चेतर में परिक्षा का एक विशेश मेहत होता है होता है न, इसके अंतरगत हम क्या करते हैं, बच्चों की योगिता, रुची और रुजान का पता लगाने के लिए, और यह देखने के लिए, कि सिक्षा के परिणाम स्वरूप, बच्चों के रहवार, ज्यानात्मक, क्रियात्मक और भावात्मक में क्या परिवर्थन हुआ ह हम बच्चों से मौखी कतवा, लिखित रूप में कुछ प्रश्ण पूछते हैं, और इन प्रश्णों के उत्तरों के आधार पर ही, बच्चों की रुची रुजान, योगिता और वैवार में होने वाले परिवर्थनों की जाच करते हैं, वास्तम में कौशलों की जाच करन लेकिन हम इसके लिए जो पास्चायत्य देशों की प्रणाली है, उसका अनुकरण करते हैं कि पास्चायत्य देशों में आज इस क्रिया के लिए प्राई परिक्षन टेस्टिंग शब्द का प्रियोग किया जाता है, कुछ विद्वान परिक्षा और परिक्षन में अंतर समझने की भूल करते हैं, उनका कहना है कि पारिक्षा बच्चों की स्ट्रेक्षिक योगिता के मापन तकी सीमित होती है, और परिक्षन द्वारा बच्चों की बुद्धी और उनकी व्यक्तित्यों का मापन भी होता है, लेकिन वास्तविक्त ये है कि इन दोनों में इस प्रकार का कोई अंतर नहीं है और आज हम इन दोनों शब्दों का प्रियोग एक ही क्रिया के लिए करते हैं उधारण के लिए बुद्धी परिक्षा अत्वा बुद्धी परिक्षण का एक ही अर्थ होता है बात दर असल यह है कि जो पास्चायत्य देश है उसमें आज परिक्षा शब्द की जगह है शब्द परिक्षण से बदल दिया गया है अर्थात परिक्षा के इस्थान पर परिक्षण शब्द का प्रियोग किया जाता है और हमारे देश में वर्तमान समय में भी इसे अभी तक परिक्षा ही कहा जाता है लेकिन जब हम लिखते हैं तो लिखने में परिक्षा और परिक्षन दोनों शब्द का ही प्रियोग करते हैं क्योंकि हम इन दोनों शब्दों के द्वारा ही ये कायरे करते हैं कि मुल्यांकन हमें किस प्रकार से करना है वो हम परिक्षा या फिर परिक्षन के द्वारा ही संभव कर पाते हैं और मापन मुल्यांकन का एक आवश्रक अंग है और परिक्षा जो है वो मापन की एक वीधी है क्यूंकि इसके अंतरगत हम बालकों की रूची, रूजान, योगिता और वैवार में होने वाले परिवर्तनों का मापन केवल परिक्षा द्वारा ही कर सकते हैं इसलिए जो मापन है वो एक व्यापक शब्द है और जो परिक्षा है वो उनकी अनेक विधियों में से ही एक विधी है ठीके इसके पशात जो प्रशनों की रचना की जाती है वो रचना और उनके उत्तरों के स्वरूप एवं प्रकार के आधार भी जो है परिक्षाओं के रूप के अंतरगत निश्शित किये जाते हैं और वे रूप है निवन दात्मक परिक्षाएं, लगू उत्तर रूप परिक्षाएं और वस्तुनिस्ट परिक्षाएं, ऐसे टाइप्स, शॉर्ट टाइप्स और अबजेक्टिब टाइप्स इनके विश्वय में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे और आज हम ऐसे इसके बारे में विस्त्रित रूप से विचार करना और इसके बारे में गहन अध्यन करना हमारे लिए अत्यंत आवशक हो जाता है और इसके लिए हमें इसके बारे में जानकारी होनी भी अत्यंत आवशक है क्योंकि परिक्षन या परिक्षा के द्वारा ही हम बालकों का मूल कर सकते हैं अब हम प्रारंब करते हैं निवंदात्मक परिक्षण कि निवंदात्मक परिक्षण क्या है निवंदात्मक परिक्षण वे परिक्षाएं होती है जिनमें छात्रों को कुछ एक पूछे गई प्रशनों के उत्तर अपनी स्वयम की भाशा का प्रियोग करते हुए विस्तार से देने होते हैं, चात्रों को पूछे गए प्रश्णों के उतर लिखित रूप में एक निवन्द के रूप में देने होते हैं, इसलिए इने निवन्दात्मक कहा जाता है उत्तर की सीमा क्या हो ये प्रश्ण के स्वरूप छात्र की योगिता तथा उपलब्ध कराये गए समय पर निर्भर करती है इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि वे परिक्षाएं जिनमें हम ऐसे प्रश्ण पूछते हैं या जिनमें ऐसे प्रश्ण पूछे जाते हैं जिनका उत्तर निवन्द रूप में देना होता है वो निवन्दात्मक परिक्षाएं कहलाती है और जो लिखित परिक्षाएं हैं उनका श्री गणेश अर्थात शुभारंभ भी इसी प्रकार की परिक्षाओं के रूप में हुआ था और ये लिखित परिक्षाएं का सबसे प्राचीन रूप है और कुछ लोग तो इन्हें प्राचीन परिक्षापद्धती भी कहते हैं लेकिन इनका प्रचलन प्राचीन समय से ही चलते हुई आ रहे हैं और आज भी हम प्राय इसी प्रकार की परिक्षाओं पर ही निर्भर र अध्यापक तथा परिक्षकों द्वारा लंबे समय से निवन्दात्मक प्रश्णों का चात्रों के वानिज्य विश्य से संबंदित ज्यान का माप सफलता पूर्वक किया जा रहा है क्यूंकि इस व्यवस्था के अंतरगत चात्र को वानिज्य से संबंदित कुछ प्रश्ण दे दिये जाते हैं तथा चात्र उनका उत्तर अपनी योग्यतावा समर्थ के अनुसार विस्तार से एक निवन्द के रूप में देता है जिनकी जांच करके परिक्षक या अध्यापक चात्रों के वानिज्य विशे से संबंदित उपलब्धी का अंकन या मापन करता है ये निवन्दात्मक परिक्षण थे अब निवन्दात्मक परिक्षण के गुण कि इसके जो गुण है वो क्या है निवन्दात्मक परिक्षण के गुण को हम इस प्रकार से प्रकट करते हैं जैसे सर्व प्रथम है निर्मान की द्रिष्टी से सुगमता निर्मान की दृष्टी से किस प्रकार सुगमता है? जब निवन्दात्मक परिक्षणत के द्वारा प्रश्ण पत्रों का निर्मान होता है तो वह अत्यंत शरल तरीके से होता है क्यूंकि प्रश्ण छोटे होते हैं और इने कम समय में तैयार किया जाता है और इन प्रश्ण पत्रों के निर्मान में किसी पूर्व प्रसिक्षण या विशेश कौशल की आवशकता नहीं होती तथा फ्रतेक सिख्षक, जिसे अपने विशे से संबंदित पाथे वस्तु का संतोज जनक तक का ज्यान हैं, वो इन प्रश्ण पत्रों का निर्मान कर सकते हैं नेक्स्ट विस्त्रित पाइठिक्रम पर आधारित निवनदात्मक परिक्षन समस्त पाइठिक्रम पर आधारित प्रश्ण के अंतरगत सम्मिलित होते हैं इसमें समस्त पाइठिक्रम पर आधारित प्रश्ण पूचे जाते हैं तथा सभी अध्यायों के संबंद में विध्यारतियों के ग्यान तथा विक्सित मांसिक योगिता के संबंद में निर्णय लिये जा सकते हैं इस प्रकार से निवन्दात्मक परिक्षण विस्त्रित पाइट्रिक्रम के मूल यांकन में सहायक होते हैं नेक्स्ट विस्ष्ट मांसिक युग्यता की जाच विस्ष्ट मांसिक युग्यता की जाच कर सकते हैं क्योंकि निवंदात्मक परिक्षण में विध्यार्थियों को अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता होती है, इसलिए इनके द्वारा विशिष्ट्य यूग्यताईं जैसे तर्क अभिव्यंजना, आलोशनात्मक चिंतन, आदी का मापन भी संभव होता है, इसके पश्चात लेखन स शक्ति के विकास की जाच में सहायक, हम निवंदात्मक परिक्षण के द्वारा विध्यार्थियों की लेखन शक्ति का विकास तथा विकास के साथ साथ लेखन शक्ति के विकास की जाच में भी सहता मिलती है, जिसके फरिणाम स्वरूप, विचारों के प्रस्तुतिकरण मे लेकिस्पस्टता, प्रभाव, महत्तोता तथा शुद्धता पर भी ध्यान दिया जाता है और इन सभी का ज्यान हो अर्जित होता है इसके पश्चात भावो का संगठन हम निवन्दात्मक परिक्षण के माध्यम से तथ्यों और सुचनाओं को दिश्वा प्रदान करने की चम समय श्रम तथा समय की वचत इन परिक्षणों से संबंदित प्रश्णुपत्रों का निर्मान कम समय में ही किया जाता है तथा इन प्रश्णुपत्रों द्वारा विश्रित पाइठिक्रम के संबंद में एक साथ अनिक विध्यारतियों की जाज की जाती है और इनके अतरिक मुंद्रण तथा मूल्यांकन में भी कम धन खर्च करना पड़ता है और सबसे अंत में मौलिकता का परिक्षण निवंदात्मक परिक्षण के द्वारा विध्यारतियों को अपने विचारों को मौलिक रूप देने का प्रियाप्त अफसर मिलता है अर्थात वे अपने विचारों को व्यक्त करने के समान अफसर उनको दिये जाते हैं और वो अपने विचारों द्वारा जो भी उनकी समस्या है उनका समाधान कर सकते हैं और उनके विचारों को प्रगानता भी इस मौलिकता परिक्षण के द्वारा ही मिलती है या फिर मौलिक्ता का जब परिक्षन होता है तो वो अपने विचारों को मौलिक रूप से व्यक्त करने के समान अवसर उनके सामने प्रस्तुत किये जाते हैं ये निवंदात्मक परिक्षन के गुण थे अब निवंदात्मक परिक्षाओं की विशेश्टाएं वैसे आज वर्तमान समय में भी निवन्दात्मक परिक्षाओं की बड़ी आलोचना की जाती है लेकिन कुछ विशेशताएं इन में ऐसी भी है जो अन्य प्रकार की परिक्षाओं में नहीं पाई जाती है और वास्तव में यही कारण है कि सिक्षा की छेत्र में आज इनी परिक्षाओं का बर्चस्व है और इसी के आधार पर इनकी विशेशताओं का हम विवेचन अपने शब्दों में इस प्रकार से कर सकते हैं जो विशेशताएं हैं सर्व प्रथम वैभारिक्ता दुतिये ज्यान की विश्त्रित परक तृतिये उच्छ मांसिक शक्तियों का प्रियोग चादूर्थ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और पंचम भाशा शैली और अभिव्यक्ति शक्ति की परक इसके अंतरगत वैभारि जो एक अच्छी परिक्षा होती है उसमें तीन गुण अवश्य होते हैं वैद्धिता विश्वश्नीता और व्यभारिक्ता और निवन्दात्मक परिक्षाओं में इनमें से केवल तीसरा गुण ही पाया जाता है इस परिक्षाओं की सबसे वड़ी विशेश्चता यह है कि इसके प्रश्नों की रचना बड़ी सरलता से होती है और इस प्रकार की परिक्षा की ववस्था करना भी सरल होता है किसलिए एक ही समय अनेक परिक्षार्थियों की परिक्षा ली जा सकती है और उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन भी सरलता से कराया जा सकता है ज्यान की विश्त्रित परक अब निवन्दात्मक परिक्षा की दूसरी विशेश्ता है कि हम इनकी साहता से बालकों के अरजित ज्यान की परक बड़ी सरलता से कर सकते हैं और इन परिक्षाओं से जो प्रश्न पूछे जाते हैं वे प्राय इस प्रकार के होते हैं कि उनका उत्तर वे ही चात्र दे सकते हैं जो सिक्षन के परिणाम स्वरूप होने वाले परिवर्तनों में ज्यान को अधिक संचय करते हैं Next, उच्च मांस्तिक शक्तियों का पिरियोग, निबंदात्मक परिशाओं में प्रश्नों का उत्तर देने के लिए सबसे पहले इस्मृति की आवशकता पड़ती है, है ना? क्यूंकि इस्मृति की आवशकता किसलिए पड़ती है? जो भी छात्र होते हैं वो सीखे हुए तथ प्रश्णों के उत्तर निवंद के रूप में देनी होते हैं और निवंद लिखना एक तेड़ी खीर के समान माना जाता है इसकी लिए विचार और तर्क शक्ति की आवशक्ता होती है और जो भी छात्र होते हैं उनको अपने जवाब देने के लिए अपने आपको तयार करना होता है और जिससे उनकी मानतिक शक्तियों का विकास होता है और उनके उत्तरों से हम उनकी उन शक्तियों की जाच भी कर सकत टत पशात अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, निवन्दात्मक परीषण की ये भी एक गुण है कि इनके प्रशनूं में UTRA देने में परीषार्थी को काफी स्वतंत्रता होती है, क्यूंकि वे अपनी भाषा और अपनी शैली में अपने विचार को स्पस्ट करने के लिए स्व चल जाता है और इस प्रकार की परिक्षा देने से बच्चे अपनी बात को अपने ढंग से कह सकते हैं और लिख सकते हैं सबसे अंत में भाशा शैली और अभिव्यक्ति शक्ति की परक इन परिक्षाओं में बच्चों को अपने अरजित ज्ञान को अपनी भाशा शैली में लिखने और अभिव्यक्त करने की स्वतंतरता रहती है इसलिए इनके प्रश्णों के उत्तरों को देखकर बच्चों की भाशा शैली और अभिव्यक्ति शक्ति का भी मापन किया जा सकता है और इन सब का मापन करने की तो केवल यही विदी होती है इसलिए भाशा की जो परिक्षा है उनमें इसका सबसे अधिक महत्र होता है यह निवन्दात्मक परिक्षाओं की विशेशताएं थी अब निवन्दात्मक परिक्षाओं के दोश निवन्दात्मक परिक्षाओं में गुण कम दोश अधिक है किसलिए क्यूंकि एक अच्छी परिक्षा के समस्त गुणों को हम तीन शीर्चक वैद्देता विश्वस नेता और वैवारिक्षा के अंतरगत व्यक्त कर सकते हैं या वर्गिक्रत कर सकते हैं इन में से केवल एक ही गुण इन परिक्षाओं में होता है वो कौन सा था वैवारिक्षा अभी इसके बारे में बताया था और अन्य दो गुणों का इन में बहुत अभाव होता है और इन दोशों के अतिरिक्त भी इन में कई ऐसे दोश समाहित हैं जिनके द्वारा निवन् परिक्षाएं सफलता पूर्वक संपन्य नहीं हो पाती हैं और इन सभी दोशों के बारे में हम इस प्रकार से अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं जैसे यह जो परिक्षाएं होती हैं वो शारिरिक तथा मानसिक स्वास्त में बाधक होती है सारी रिक और मानसिक स्वास्त में बाधक क्योंकि जो बालक होते हैं पूरे वर्ष अध्यन ना करके केवल परिक्षाएं से कुछ दिन पहले ही अध्यन करते हैं और इस अवदी में अधिक से अधिक तयारी करने के कारण अपनी दिन्चरिया के प्रतिवे अनियमित हो जाते हैं और इस अनियमित्ता का प्रभाव किसके उपर पड़ता है? उनके स्वास्त के उपर पड़ता है ततपश्चात उत्तर के संबंद में अनिश्चीता जो विध्यार्थी होते हैं वो उत्तर लिखते समय किसी निश्चीत मापधंड को ध्यान में नहीं रखते हैं प्रतेक विध्यार्ती अपने विधी से प्रश्णों का उत्तर परस्तुत करते हैं इन परिक्षणों में परिक्षार्तियों को केवल भाशा शैली के आधार पर ही परिक्षकों को धुका देने का अफसर प्राप्त होता है क्यूंकि परिक्षकों के पास भी ऐसा कोई मावदंड नहीं होता जिसके आधार परवे निश्चित कर सके कि उत्तर के प्रस्तुती करण में उन्होंने भाशा शैली तर्क शक्ती एवं तत्यों के प्रस्तुती करण आधी को किस सीमा तक ध्यान में रखा है इसके परशात पाट्यक्रम का अपरियाप्त प्रतिनिदित्व इस प्रकार के परिक्षणों से प्रश्न पत्रों में पाट्यक्रम का फून प्रतिनिदित्व नहीं हो पाता क्यूंकि इन में पाट्यक्रम के मुख्य मुख्य स्थानों पर मात्र 5 प्रश्नों से लेकर 10 प्र याप नमूना करण से विध्यार्थी के विकास का उचित मूल्यांकन नहीं हो पाता तत पश्चात वास्तविक्ता के ज्ञान के मूल्य का अभाव वास्तविक्ता का जो ज्ञान है उसका मूल्य भी उनके अंदर नहीं होता है अर्थात उनके वास्तविक ज्ञान की भली वात नहीं होने के कारण अफसर की प्रधानता के कारण कम ज्ञान प्राप्त करने वाले विध्यारती भी कभी कभी अपने से अगर्णी विध्यारती से आगे बढ़ जाते हैं जबकि अधिकांश पाट्थे वस्तु का अध्यन करने वाले विध्यारती केवल कुछ आपठित प्रियोग करने की अविक्सित छमता जो निभंदात्मक परिशन है इसमें विध्यारती अपने ग्यान का विविन्यमान्सिक शक्तियों के विकास के अभाव में प्रियोग नहीं कर पाते हैं इसी कारण विवेशनात्मक विश्लिशनात्मक तथा संसलेशनात्मक प्रश्णों के पूछे जाने पर विध्यारती उनका सही से उत्तर नहीं दे पाते हैं फिर ये परिक्षाएं वैद नहीं होती है वैद नहीं होती है क्योंकि निभनदात्मक परिक्षाओं की साहता से केवल ज्ञान में होने वाले परिवर्तन की जाच की जाती है और यदि सच पूछा जा तो ज्यान की भी नहीं अपितू इसमरण अथवा रटने की शक्ती की जाच होती है और इनके द्वारा बालकों के पूर्ण व्यक्तित्यु की जाच नहीं होती इसलिए हम इन परिक्षण को वैद्ध परिक्षण नहीं कह सकते हैं बलकि उसको वैद्ध बनाने के लिए उसको व्यापक और विवेदकारी बनाना अत्यनता आवश्चक है। इसके पश्चात ये परिक्षाय विश्वशनिये नहीं होती। किस प्रकास से विश्वशनिये नहीं होती। क्यूंकि यदि किसी समू को एक प्रश्णुपत्र आज दिया जाए, तो फिर उसी को आठ दिन बाद उनी चात्रों को दिया जाए, तो उनके परिणामों में जमीन आस्मान के अंतर की संभावना रहती है। इतने समय में चात्र केवल उस सामागरी को रट सकते हैं, जिनकी साहता से वे अच्छे अंक प्राप्त कर सके। और निवन्दात्मक प्रश्णों के सदयव एक अर्थ नहीं होते। इनके एक ही प्रश्ण का एक परिक्षार्थी कुछ और अर्थ लगाते हैं और दूसरे परिक्षार्थी दूसरा अर्थ लगाते हैं। सामान्यता परिक्षकों के द्रिष्टी से एक ही प्रश्ण के भिन्य भिन्य प्रश्ण का अलग-अलग अर्थ होता है। इसके परिशाद ये परिशाएं छात्रों को रटने के लिए बाध्य करती हैं किस प्रकार से बाध्य करती हैं? चो निवन्दात्मक प्रश्ण हैं, वो उत्तर सूचनाओं को इसमरन रखने पर अधिक निर्भर रहते हैं और बालकों में सूचनाओं को रटने की प्रवर्ती बढ़ती है तो क्या होता है ऐसा करने से बालक वास्तविक ज्ञान की प्राप्ती के लिए प्रोसाहित नहीं होते हैं वरन सूचनाओं जो इकत्रित करते हैं वो स्रिफ रटने के लिए वो इकत्रित करते हैं और उनके पर बड़ा बोज होता है और पुनहा इस्मरन करने पर भी उससे बड़ा बोज होता है उसके पश्चात परिक्षाएं अन्यातिक्ता को प्रोसाहन देती है इस प्रकार जी जो परिक्षाएं हैं वो अन्यातिक्ता को प्रोसाहन देती है किस प्रकार से जो परश्ण पत्र होते वो एक विशेश शैली में बनाय जाते हैं, उनका एक अपना स्वरोब होता है, अध्यापक और सिक्षार्थी दोनों ही पिछले वर्षों के प्रश्ण पत्रों के आधार पर पूछे जाने वाले प्रश्णों का अंदाजा लगाते हैं, कुछ अध्यापक तो परिक्षा प्य और जो शेश के पढ़ाने के लिए जो उप्योगी पाइट्टे वस्तु होते हैं, उनको पढ़ाना वे अपनी शक्ती नश्ट करना समझते हैं, और इसलिए वे उनको पढ़ाने के लिए उस्सुक नहीं रहते हैं, इसके अतरिक ये भी है कि ये साध्धन ना होकर सुयम में साध्ध है, सुयम में साध्ध है क्योंकि नियोजिस सिक्षा में बच्चों को जो बिभिन्य विशयों का ज्यान कराया जाता है और उन्हें जिन बिभिन्य क्रियाओं में प्रसिक्षित किया जाता है, उनका कुछ उद्देश्य अवश्य होता है, लेकिन ये परिशाएं के ज्ञान में वृद्धी और सच पुछियतों केवल सूचनाओं के रटने की सीमा का ही मापन करते हैं इसलिए बास्तविक उद्देश की प्राप्ती में ये किंचित मात्र भी खरी नहीं उतरती और अपने इन दोशों के कारण ही स्वयम में साध्य हो गई है और इन परिक्षा में उतरिण होने की द्रिश्टी से ही बालक तैयारी करते हैं और ये भी कहते हैं कि परिक्षाएं व्यापक और वस्तुनिस्ट हो तो वे अपने यथा उद्देश्टी से अलग हो ही नहीं सकती हमें इसके लिए निरंतर प्रियास करना चाहिए ये थे निवंदात्मक परिक के दोश अब निवंदात्मक परिक्षण के दोशों को दूर करने के लिए कुछ सुझावों के बारे में हम अध्यन करेंगे क्यूंकि इन सुझावों को हम जब जानेंगे तब सिक्षण में अगर इस प्रकार की दोश हमारे समक्ष आएंगे या कोई त्रूटी हमारे समक् जिसके द्वारा हम अगर परिक्षण करें और उसके अंत में मूल्यांकन करें तो उसमें हमें सफलता हासिल हो सकती है चीके तो जो सुधार है तो सुझाव है क्योंकि देखा गया है ना कि इसमें परियाप्त दोश हैं लेकिन दोश होने के पश्चात्वी वर्तमान समय में भ योगीता को हमें बढ़ाने तथा इनमें व्याप्त दोशों को दूर करने की हमको आवशकता है और इन दोशों को हम आवशक सुधारों का अनुकरण करके ही इन दोशों को हम दूर कर सकते हैं इसके अतरिक हम निमलिखित सुझावों का अनुकरण कर सकते हैं सबसे पहले न अधिक से अधिक प्रश्ण पूछे जाएं तथा छात्रों से आपेक्षा की जाएं कि वे संक्षित किन्तु सार गर्वित उत्तर दे छात्र वर्तमान समय में 5-6 प्रश्णों के उत्तर देते हैं इनकी संख्या बढ़ा दी जाएं तथा उत्तर की लंबाई को सीमित कर दिया इन परिक्षाओं से वैशायक्ता, सब्जेक्टिविटी, कम करने के उपाएं किये जाएं इस हेतु परिक्षकों को उत्तरों की जाँच की विस्त्रित योजना दे दी जाएं और परिक्षक अंकन योजना का कडाय से पालन करें नेक्स, प्रश्ण पत्र में जितने भी प्रश्ण हों चात्रों से अप्यक्षा की जाए कि वहें उन सभी प्रश्णों का उत्तर दे और प्रश्णों में न तो विकल्प हो और न प्रश्ण चयन करने की स्वतंत्रता, प्रतेक चात्र को प्रतेक प्रश्ण का उत्तर देना रिष्ण पत्रों का निर्वान साथ किया जाये और प्रश्ण पत्रों में केवल ज्यानात्मक प्रकार के ही प्रश्ण ना हूं। पितु अन्यु देशों से संबन्दित प्रश्णों को भी उप्युक्त मात्रा में भार प्रदान किया जाए। प्रश्णों की भाषा सरल सीधी तथा बोध गम्य हों, जिससे यह चात्र आशानी से समझ सके कि प्रश्ण क्या उत्तर चाहा रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्णों के स्वरूप को बदला जाए, जिससे मूल यांकन में वस्तु निस्टता लाई जा सके। नेक्स्ट लंबे उत्तर लिखने के बजाए, छोटे उत्तरों को महत्व दिया जाए, साथ ही रेखा चित्र, मान चित्र, डाइग्राम, आधी बनबाने से संबंदित, प्रश्णों को उपियुक्त, महत्व और इस्थान दिया जाए। और सबसे अंत में हम इन सुझावों का अनुकरण करें और सबसे महत्व पूर्ण है कि जब भी हम अंत में मुल्यांकन करें, तो मुल्यांकन करते समय भाशा संबंधी त्रूटियों को अधिक महत्व ना दे। कि यूँकि भाशा संबंधी त्रूटियों को अगर महत्व दिया जाएगा, तो मुल्यांकन करने में हमारे समक्ष बाधा उत्पन होगी। इसलिए इन परिक्षाओं में इन दोशों को दूर करने के लिए उन सुझावों का अनुकरण करने की हमें परियाप्त आवशकता है। ठीके, आज हमने निवन्दात्मक परिक्षण के विश्वय में अध्यन किया, अगली वीडियो में हम जो हमारे शौट टाइप्स टेस्ट हैं और अब्जेक्टिव टाइप टेस्ट हैं, उनके विश्वय में अध्यन करेंगे, ओके, थैंक्यू क्लास.